हेलो बच्चों, सो आज हम फिर से एक न्यू एक्टिविटी कर रहे हैं और एक न्यू चीज के बारे में समझ रहे हैं। तो आपको पता है बच्चों, यहाँ पे कुछ फेसेस आपको दिख रहे हैं, तो ये फेसेस क्या होते हैं आप लोगों को समझ आ रहा है? यहाँ पे मैंने ये फेसेस क्यों ड्रॉ किए हैं? हम्म, कोई कोई बच्चे बोल रहे हैं और कोई सोच रहे हैं। सो वेरी गुड, जिन बच्चों को पता चला है आज हम किस बारे में पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए वेरी गुड, और जिन्हें नहीं पता है उन्हें मैं बताऊंगी। सो, आज हम इमोशंस के बारे में, यानी हमारी जो फीलिंग्स होती है उसके बारे में सीखेंगे। जैसे कि अगर आ, मैंने कुछ अच्छा एक्टिविटी करके इस ग्रुप पे मम्मा ने फोटो भेजा आपका और टीचर बोलती है वेरी गुड सोनल, आपने तो बहुत अच्छी एक्टिविटी की, आपने यहाँ पे कलरिंग बहुत अच्छी की है, है ना। और टीचर जब आपकी बहुत तारीफ करती है, टीचर को आपका काम अच्छा लगता है, तो आप क्या हो जाते हो? आप हैप्पी हो जाते हो, है ना, आप हैप्पी हो जाते हो। यस, एंड ये क्या है? हैप्पी के साथ उसका फ्रेंड कौन जा रहा है? हम्म, हैप्पी के साथ उसका फ्रेंड सैड है। ये सैड क्यों है? तो हमें पूछना है ना कि ये तो हैप्पी हो गया क्योंकि टीचर ने कहा कि आपने बहुत अच्छे से कलरिंग की, आपने बाहर नहीं निकाला, बट ये वाला फ्रेंड सैड क्यों है? ये वाला फ्रेंड सैड इसलिए है क्योंकि ये वाला फ्रेंड आज एक्टिविटी नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया ये वाला फ्रेंड आज एक्टिविटी? ये वाला फ्रेंड सैड इसलिए था क्योंकि आज ये एक्टिविटी नहीं कर पाया, क्योंकि वो थोड़ा सा बीमार था, इसलिए वो आज एक्टिविटी नहीं कर पाया, तो वो सैड हो गया है। ओके, सो चिल्ड्रन, आज हम लोगों ने कौन से दो भावना सीखी, कौन से दो इमोशन सीखे? Happy emotion and sad emotion. Happy at happy at I am sad because मैं आज होमवर्क नहीं कर पाया। I was happy because teacher said I did the coloring very nicely. Teacher ने बोला मैंने तो आज बहुत अच्छे से कलरिंग की है, सो मैं आज बहुत हैप्पी हूँ। पर मेरा जो फ्रेंड है वो सैड हो गया है क्योंकि वो आज बीमार है और वो आज एक्टिविटी नहीं कर पाया, इसलिए वो आज सैड हो गया है। So happy and sad happy and sad are two different emotions मतलब हैप्पी एक तरीके का इमोशन है और सैड भी एक तरीके का इमोशन है। जब हम, जब हमें कुछ अच्छी बात बताते हैं मम्मा डैडा या मम्मा पापा हमें कुछ अच्छी बातें सिखाते हैं या हम अच्छा काम करते तो मम्मा पापा हमसे बहुत हैप्पी होते हैं। ओके एंड जब हम बीमार हो जाते हैं तो मम्मा पापा भी हमारे लिए सैड हो जाते हैं कि बेबी बीमार हो गया है। सो मम्मा पापा भी हमारे लिए सैड हो जाते हैं। So this is happy and this is sad okay so आज हमने कौन से दो इमोशन सीखे बच्चों? Happy emotion and sad emotion happy emotion and sad emotion okay तो मैं आपको अब कुछ प्रश्न पूछूँगी, ठीक है? सो उसका आपको राइट राइट आंसर्स देना है बच्चों। मुझे ये बताइए, आज हमने कितने इमोशंस के बारे में सीखा? आज हमने कितने इमोशंस के बारे में सीखा? दो, तीन या एक? आज हमने दो इमोशंस के बारे में सीखा, तीन इमोशंस या एक इमोशन के बारे में सीखा? नेक्स्ट प्रश्न, कौन से दो इमोशंस आज हमने सीखे? अभी जो मैंने आपको स्टोरी बताई थी, उसमें मैंने दो इमोशंस यहाँ जो दो फीलिंग्स है, उसके बारे में उस, वो दो फीलिंग्स के नाम बताए थे, या वो दो इमोशंस के नाम बताए थे, वो कौन से कौन से थे? हैप्पी सैड थे या एंग्री सैड थे? कौन से दो इमोशंस के बारे में या फीलिंग्स के बारे में हमने आज सीखा? Happy sad angry sad story में हमारा तीसरा प्रश्न है, स्टोरी में बच्चा सैड क्यों था? स्टोरी में बच्चा सैड क्यों था? सो, जल्दी से आप लोग ये तीनों प्रश्नों का भी उत्तर देंगे और आपके वीडियोस जो आपने प्रश्न दिए हैं उसके वीडियोस हमें व्हाट्सएप के ग्रुप पे सेंड कीजिए। Thank you.